और Samajwadi Party के मुखिया akhilesh yadav के राजनीतिक सितारे इन दिनों अच्छे नहीं चल रहे हैं। एक तरफ उनसे azam khan और दूसरी तरफ चाचा शिवपाल यादव नाराज चल रहे हैं। साथ ही पार्टी के वरिष्ठ नेता भी नाराज चल रहे हैं। वहीं सहयोगी दल के नेता भी akhilesh yadav से नाखुश नजर आ रहे हैं। सपा के सहयोगी दल सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष om prakash rajbhar ने तो सीधे सीधे akhilesh yadav को नसीहत दे डाली है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, आइए रिपोर्ट देखते हैं।
सपा मुखिया akhilesh yadav के राजनीतिक सितारे इन दिनों अच्छे नहीं चल रहे हैं। एक तरफ उनसे azam khan और shivpal yadav सहित पार्टी के वरिष्ठ नेता नाराज हैं, वहीं सहयोगी दलों के नेताओं भी akhilesh yadav से नाखुश नजर आ रहे हैं। सपा के सहयोगी दल सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष om prakash rajbhar ने तो सीधे सीधे akhilesh yadav को नसीहत दे डाली है कि वे एसी कमरों से बाहर निकलकर जनता के बीच जाना और रहना सीखें तो यह उनके लिए बेहतर होगा। सुभासपा के अध्यक्ष om prakash rajbhar की छवि बड़बोले नेताओं के रूप में होती है। राजभर की राजनीति भी इन दिनों धीमी है, उनकी कहीं कोई पूछ नहीं हो रही है। इस साल हुए विधानसभा चुनाव में सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी ने samajwadi party के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। राजभर को उम्मीद थी कि सपा की सरकार बन सकती है, लेकिन उन्हें निराशा हाथ लगी। सपा का सहयोगी दल होने के बावजूद सुहेलदेव समाज पार्टी के महज छह उम्मीदवार ही विधायक बन सके हैं। akhilesh yadav ना तो अपनी पार्टी के नेताओं और ना ही सहयोगी दलों के नेताओं से मुलाकात करते हैं। सपा मुखिया की अपेक्षा से आहत सुभासपा के अध्यक्ष om prakash rajbhar ने akhilesh yadav को ही निशाना बनाना शुरू कर दिया है। राजभर का कहना है कि सपा नेता उनसे शिकायत करते हैं कि akhilesh yadav उनसे नहीं मिलते हैं, वे पार्टी नेताओं की बात सुनने को तैयार नहीं हैं। उन्होंने कहा है कि akhilesh yadav को एसी कमरों में रहने की लत लग गई है और वे उनसे बाहर ही नहीं निकलना चाहते। सुभासपा अध्यक्ष om prakash rajbhar ने यहां तक कह दिया है कि यदि akhilesh yadav सपा नेताओं और सहयोगी दलों के नेताओं से मिलने के लिए एसी कमरों से बाहर नहीं निकलेंगे तो उन्हें सपा मुखिया को एसी कमरों से बाहर निकालने के लिए कुछ करना होगा। राजभर का यह बयान अप्रत्यक्ष रूप से अखिलेश की राजनीतिक कार्यप्रणाली पर सवाल खड़ा करता है। Bureau report, News Watch India.